हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम class 5th की वर्कबुक मंथन की वर्कशीट नंबर 2 को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो शुरू करते हैं। तो टॉपिक है आपकी इस वर्कशीट का a day with my family, मेरे परिवार के साथ एक दिन। यानी कि इस वर्कशीट में हम क्या पढ़ेंगे, एक पोयम है a day with my family, इसे हम पढ़ेंगे कि परिवार के साथ मेरा दिन। Read and rejoice the given poem, यहाँ पर इस पोयम को अच्छे से समझेंगे, पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। Some of us are big and some are small, it makes no difference to us at all. It means हम में से जो है कुछ बड़े हैं, it means मेरी फैमिली में कुछ बड़े हैं, स्मॉल कुछ छोटे हैं, जो कि हम सभी में अंतर बताता है। It means इस तरीके से हम एक दूसरे से अलग हैं। Some go to school and some go to work. हमारे परिवार में कुछ स्कूल जाते हैं और कुछ काम करने जाते हैं। It means जो बच्चे हैं वो पढ़ने जाते हैं कहाँ, स्कूल, और जो हमारे बड़े हैं जैसे हमारे पिताजी हैं या हमारे अंकल हैं वो कहाँ जाते हैं, वो अर्निंग के लिए यानी कि अर्निंग करने के लिए, धन कमाने के लिए काम करने जाते हैं। Everything we do has its own perk. It means everything, जो कुछ भी we do हम करते हैं, जो कुछ भी हम सभी करते हैं उसका अपना अपना बेनिफिट होता है, उसका अपना अपना लाभ होता है। It means इसकी अपनी अपनी ज़रूरत होती है, इम्पोर्टेंस होती है। Yesterday, today, tomorrow and forever, कल, आज और आने वाला कल और हमेशा। Is every day with my family boring? क्या प्रत्येक दिन परिवार के साथ बोरिंग होता है? It means उबाऊ होता है। नेवर, कभी नहीं, ऐसा कभी नहीं होता है कि हम अपने परिवार के साथ हों और बोर हो जाएं। We all are the birds of same feather. हम सभी जो हैं क्या है, हम सभी समान हैं, बिल्कुल किसकी तरह, पक्षियों की तरह, जिनके फेदर एक से होते हैं, जिनके पंख एक से होते हैं। तो हम भी परिवार में सभी बिल्कुल एक समान हैं। And we are bound to flock together, और उड़ने के लिए, जैसे कि पक्षी फ्लॉक में उड़ने के लिए, समूह में उड़ने के लिए एक साथ होते हैं, वैसे ही हम परिवार में जो है एक दूसरे से बंधे हुए हैं और मिलकर एक दूसरे का सहयोग करते हैं, कार्य करते हैं। तो अब आपको ये पोएम जो है अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो यहाँ पर अब पोएम में से कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं जिनके आंसर आपको इस पोएम को पढ़कर देने हैं। तो आइए देखते हैं। क्वेश्चन है, with the help of a teacher adult dictionary find synonym of the words give below. It means नीचे जो वर्ड्स दिए गए हैं आप उन्हें अपने बड़ों की मदद से या फिर अपने टीचर्स की मदद से या फिर डिक्शनरी यानी कि शब्दकोश की सहायता से उनके आप सिनोनिम यानी कि समान शब्द लिखेंगे।
Also write their meaning in Hindi और उनका हिंदी में भी आप मीनिंग लिखेंगे। सिनोनिम का मीनिंग होता है समान वर्ड। यहाँ पर वर्ड है डिफरेंस। डिफरेंस मीन्स क्या होता है? अंतर होता है। डिफरेंस का समान वर्ड क्या होगा? जैसे कि डिसिमिलैरिटी। अब यहाँ पर नेक्स्ट है बोरिंग। बोरिंग का क्या मीनिंग होता है? बोरिंग का सिनोनिम होगा डल, उबाऊ यानी कि बोर हो जाना। Same, same you know, same का मतलब होता है बिल्कुल समान यानी कि उसके जैसा ही, अलाइक। तो सेम का सिनोनिम है अलाइक और इसका हिंदी मीनिंग क्या है? समान। तो अब आपको इसके सिनोनिम पता चल गए होंगे और इनका हिंदी में क्या मीनिंग होता है ये भी आप जान गए होंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन है कलेक्टिव नाउन। कलेक्टिव नाउन यानी कि समूहवाचक संज्ञा। फॉर एग्जाम्पल किसे कहते हैं कलेक्टिव नाउन? जैसे कि फैमिली, फैमिली में सभी होते हैं, सभी सदस्य किस में आते हैं? फैमिली में। इज अ कलेक्टिव नाउन। तो ये जो है इसका हिंदी में मीनिंग क्या होता है? परिवार। तो इस वर्ड को क्या कहेंगे? कलेक्टिव नाउन, यानी कि ये जो फैमिली वर्ड है क्या है? एक समूहवाचक संज्ञा है। It stands for one unit और ग्रुप। ये जो है किसके लिए? एक समूह के लिए या फिर एक यूनिट के लिए होती है। But consist of more than one person, लेकिन जिसमें एक से भी ज़्यादा व्यक्ति सम्मिलित होते हैं। जैसे कि फैमिली, फैमिली में बहुत सारे लोग होते हैं, लेकिन उन सभी लोगों के लिए एक वर्ड यूज होता है क्या? Family. That is collective noun. Now given explanation and some more examples of collective nouns. अब यहाँ पर क्या करना है आपको? कलेक्टिव नाउन की एक क्या देनी है? एक्सप्लेनेशन देनी है कि कलेक्टिव नाउन किसे कहते हैं और उसके कुछ आपको एग्जाम्पल यानी कि उदाहरण भी देने हैं। तो कलेक्टिव नाउन किसे कहते हैं? A collective noun is a word, एक कलेक्टिव नाउन जो है एक शब्द होता है that refers to a group of people और थिंग्स, जो कि वस्तुओं या फिर लोगों के समूह के लिए प्रयोग किया जाता है। एग्जाम्पल जैसे कि टीम। टीम किसे कहते हैं? टीम में बहुत सारे प्लेयर्स होते हैं तो उन प्लेयर्स के लिए क्या वर्ड यूज होता है? टीम। ज्यूरी, जो ज्यूरी होती है, जो कोई भी डिसीजन लेते हैं तो उसमें मेंबर होते हैं फाइव, तो उनके लिए वर्ड क्या होता है? ज्यूरी। क्राउड में बहुत सारे लोग होते हैं, भीड़ होती है, तो उस भीड़ को क्या कहेंगे? Crowd. It means this is collective noun and audience etcetera. So all these are the examples of collective noun. Now using the above hint box give appropriate collective noun for. यहाँ पर आपको इन हिंट बॉक्सेस का यूज करते हुए क्या करना है, यहाँ पर सही यानी कि उचित कलेक्टिव नाउन को फिल करना है। So let's see.
First is this is example a flock of birds. पक्षियों का समूह, यानी कि पक्षी जो है समूह में उड़ते हैं, उसके लिए कौन सा वर्ड यूज होता है? फ्लॉक। अ टीम ऑफ, किसकी टीम होती है? प्लेयर्स की, तो यहाँ लिखेंगे players. And army of, army किसकी होती है? सोल्जर्स की, सिपाहियों की, यहाँ पर लिखेंगे soldiers. Next is a choir of singers, यानी कि सिंगर्स जो हैं उनका समूह क्या होता है? Choir. Now question number 4, write all words that come to your mind when you hear the word family. जब आप फैमिली शब्द को सुनते हैं तो आपके दिमाग में कौन-कौन से वर्ड आते हैं, कौन-कौन से शब्द आते हैं। And make a word web, तो आपको यहाँ पर एक वर्ड वेब बनाना है। You can also add more arrows to the web. आपकी फैमिली में जितने ज़्यादा मेंबर हैं जो भी हैं, आप और भी एरोज बनाकर वहाँ पर उनके नाम लिख सकते हैं। जैसे कि फैमिली में कौन-कौन होते हैं? मदर होती हैं माँ, फादर होते हैं पिताजी, ब्रदर भाई को कहते हैं, ग्रैंडफादर दादाजी को, ग्रैंड मदर दादी जी को, सिस्टर बहन को। तो ये सभी जो हैं हमारी फैमिली में होते हैं। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपको ये वर्ड वेब कैसे कंप्लीट करना है। अब यहाँ पर हम क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है 5, Family members who are more in age than us. Family के मेंबर्स, वे सदस्य जो हमसे एज में ज़्यादा बड़े होते हैं, आर कॉल्ड एल्डर्स, तो वे हमारे एल्डर कहे जाते हैं, बड़े होते हैं। द वंस और वे who are lesser in age than us, जो हमसे उम्र में कम होते हैं, आर कॉल्ड यंगर्स, तो उन्हें छोटा कहा जाता है, यंगर्स कहा जाता है। Can you categorize your family members in groups of ones who are elder than you and one who are younger than you. क्या आप अपने फैमिली मेम्बर्स को कैटेगराइज कर सकते हैं, श्रेणी में बांट सकते हैं, किस तरीके से कि कौन जो है आपकी फैमिली में बड़े हैं और कौन यंगर यानी कि आपसे छोटे हैं। तो एल्डर्स कौन-कौन से हैं? तो एल्डर्स जो हैं फैमिली में कौन-कौन होते हैं, जैसे कि फादर पिताजी होते हैं, मदर माँ होती हैं, ग्रैंडफादर ग्रैंड मदर और छोटे ब्रदर और सिस्टर। तो आपकी फैमिली में जो भी बड़े हैं आप उनके नाम लिखेंगे और जो छोटे हैं आपसे उम्र में आप उनके यहाँ पर नाम लिखेंगे। तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6। शैला अपने परिवार के साथ कश्मीर से आई है। कहाँ से? कश्मीर से आई है। उसने अपने परिवार का एक चित्र बनाया है। चित्र में उसने अपने परिवार के लोगों को वह क्या बुलाती है, उनकी उम्र और उनके साथ वह क्या करती है, वह सब लिखा है। तो यहाँ पर आप चित्र में देखेंगे कि उसने अपने परिवार के लोगों का चित्र बनाया है, उन्हें वह क्या कहती है, वो क्या करते हैं और उनकी क्या एज है, ये सब उसने यहाँ पर डिटेल में दिया है। तो यहाँ पर ये कौन है? ये हैं उसके पिताजी, जिन्हें क्या कहती है? मोल, जिनकी आयु कितनी है? 33 वर्ष है। रोजगार क्या है उनका? रोज काम पर जाते हैं, यानी कि धन कमाने के लिए, पैसे कमाने के लिए रोज काम करने जाते हैं। नेक्स्ट पिक्चर में कौन है? वो उसकी मदर हैं। तो माँ को कौन, तो माँ को क्या कहती है? मौज कहती है, जिनकी आयु कितनी है? 34 वर्ष है।
बोई कौन है? बोई जो है सिक्स इयर्स ओल्ड, छः साल का उसका भाई है। नाइन कौन है? नाइन है सिक्सटी एट ईयर्स ओल्ड, यानी कि अड़सठ साल की उसकी दादी माँ है। तो उसका जो भाई है वो उसके साथ पढ़ती है और खेलता है। नाइन यानी कि उसकी दादी माँ क्या करती हैं? रोज़ नई कहानियाँ सुनाती हैं। बेने कौन है? बेने जो है तीन महीने का बेबी है जो कि सबको खूब हंसाता है। दादाजी कितने साल के हैं? वो सेवेंटी थ्री ईयर्स के हैं, जो कि रोज़ाना सभी बच्चों को घुमाने ले जाते हैं। सेला की उम्र कितनी है? सेला है दस साल की। तो यहाँ देख सकते हैं ये है सेला जिसकी उम्र दस साल है। अब आपको अपने परिवार का ऐसा ही चित्र बनाना है। तो ऐसे ही आप जो है अपने आपके परिवार में जो भी हैं आप उन्हें क्या कहकर बुलाते हैं, उनकी कितनी आयु है, आप सभी उनसे पूछ कर लिखेंगे। तो जैसे कि उदाहरण के लिए मैंने यहाँ पर आंसर लिखा है, जैसे कि ये पिताजी हैं जिन्हें पापा भी कहते हैं, ये माँ हैं इन्हें मम्मी भी कहते हैं। तो पिताजी की आयु कितनी है? चौंतीस वर्ष है और मम्मी तैंतीस साल की हैं। भाई भाई छः साल का है, बहन चार साल की है। दादाजी सत्तर साल के हैं और दादी जी पैंसठ साल की हैं। तो पिताजी क्या करते हैं? पिताजी रोज काम करने जाते हैं कार्यालय पर, यानी कि ऑफिस जाते हैं। मम्मी क्या करती हैं? घर के काम करती हैं। तो आपकी मदर क्या करती हैं, आप उनसे पूछ कर लिखेंगे। भाई साथ में पढ़ता है और खेलता है। भाई बहन जो हैं वो दोनों साथ खेलते हैं और पढ़ते हैं। दादाजी रोज घुमाने ले जाते हैं, बच्चों को घुमाने ले जाते हैं और स्वयं भी जाते हैं। दादी जी का क्या काम है? दादी जी नई नई कहानियाँ सुनाती हैं हमें। तो आप इस तरीके से अपने परिवार में पूछकर यहाँ पर अपने परिवार का इसी तरीके से चित्र बनाएंगे। अब यहाँ क्वेश्चन नंबर सेवन है, परिवार भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं। आपका परिवार आपके दोस्त के परिवार से भिन्न हो सकता है। अगर आप अपने दोस्त के परिवार के बारे में जानना चाहते हैं तो आप उससे क्या सवाल पूछेंगे? अपने सवालों के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगाना ना भूलें। इट मीन्स सभी की जो फैमिलीज होती हैं, परिवार होते हैं, अलग-अलग स्वरूप के होते हैं, अलग-अलग प्रकार के होते हैं। किसी का परिवार बड़ा होता है, किसी का छोटा होता है, कोई संयुक्त परिवार में रहता है, कोई एकल परिवार में रहता है। सभी के जो माता-पिता हैं उनके कार्य अलग होते हैं, रहने का तरीका अलग होता है। तो आप इस तरीके से अपने फ्रेंड से पूछेंगे, आप कौन-कौन से क्वेश्चन उससे पूछेंगे, उन प्रश्नों को यहाँ पर लिखेंगे। जैसे कि आपके परिवार में कितने सदस्य हैं, आपके साथ कौन-कौन रहता है, यानी कि आप किन-किन के साथ रहते हैं, आपके चाचा चाची, पापा मम्मी, दादा दादी, इट मीन्स इन सब के बारे में आप क्वेश्चन कर सकते हैं। आपके घर में मुखिया कौन है, यानी कि जो घर के डिसीजन लेता है वो कौन व्यक्ति है। आपके पिताजी क्या व्यवसाय करते हैं, उनका क्या पेशा है, आपके कितने भाई बहन हैं। तो इस तरीके से आप अपने दोस्त से क्वेश्चन कर सकते हैं और उन्हें यहाँ लिखेंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है कि इन प्रश्नों के आधार पर जो आप अपने दोस्तों से पूछेंगे उन प्रश्नों के आधार पर आपका और आपके दोस्त का परिवार कैसे अलग है? तो आप जिस तरीके से पूछेंगे आप उसके आधार पर यहाँ लिखेंगे। जैसे कि जो मेरा परिवार है वो एकल परिवार है, यानी कि मैं माता पिता के साथ रहती हूँ, और जो मेरे दोस्त का परिवार है वो संयुक्त परिवार है, वो जॉइंट फैमिली में रहता है, यानी कि उसके जो चाचा चाची हैं उनके बच्चे, माता पिता, दादा दादी, बुआ, वो सभी एक ही परिवार में रहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? संयुक्त परिवार कहते हैं। मेरे परिवार के जो मुखिया हैं मेरे पिताजी हैं, और जो दोस्त के परिवार है उसके मुखिया उसके दादाजी हैं। मेरे परिवार में चार सदस्य हैं और जो मेरे दोस्त का परिवार है उसके नौ सदस्य हैं। तो आप इस तरीके से इसे फिल करेंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन है कि क्या पालतू जानवर भी हमारे परिवार का एक हिस्सा होते हैं, तो कैसे होते हैं? यदि होते हैं तो कैसे? तो आंसर है हाँ, पालतू जानवर भी हमारे परिवार का एक हिस्सा ही होते हैं, क्योंकि उन्हें भी हम प्यार करते हैं, समय पर भोजन देते हैं और वे भी हमें प्यार करते हैं, यानी कि वो भी हमें बिल्कुल ऐसे ही ट्रीट करते हैं जैसे हम उनके साथ ट्रीट करते हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन है कि चित्र में कुछ परिवार दिखाए गए हैं, किन्हीं दो परिवारों को चुनिए और उनके बीच की समानताएं और अंतर लिखिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये है माया का परिवार, जो क्या कार्य कर रहे हैं, यहाँ पर मछली बेचने का काम करते हैं। ये है अरविंद का परिवार, जो कि फूलों की मालाएं बनाकर बेचते हैं। ये है करुणा का परिवार, ये है समा का परिवार और ये है हरिशरण का परिवार। तो यहाँ पर एक किसान है, ये अपना व्यवसाय करते हैं, सब्जियाँ बेचते हैं। तो इस तरीके से सबके व्यवसाय अलग-अलग हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आप अपनी चॉइस से कोई भी दो परिवार लेंगे और उनके बीच की जो समानताएं यानी कि एक जैसी चीज़ हैं और जो अलग-अलग हैं उन्हें लिखेंगे। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने दो परिवार लिए हैं, कौन-कौन से, माया का परिवार और अरविंद का परिवार। तो उनमें समानताएं क्या हैं, तो दोनों एकल परिवार हैं, यानी कि माता-पिता और उनके बच्चे हैं। यहाँ पर इसमें असमानताएं क्या हैं, माया के परिवार में दो सदस्य हैं और अरविंद के परिवार में चार सदस्य हैं। माया के परिवार में दूसरी समानता कौन सी है, तो इसमें दूसरी समानता ये है कि दोनों एक ही गांव के हैं, जबकि असमानता ये है कि माया का परिवार मछली पालन करता है और अरविंद का परिवार जो है उसका व्यवसाय क्या है, वो फूलों की माला बनाकर बेचते हैं। तो इस तरीके से आप अपनी चॉइस से दो परिवार सेलेक्ट करेंगे, उन्हें लिखेंगे, उनकी क्या समानताएं हैं और उनकी क्या असमानताएं हैं। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन। चित्र में दिखाए गए परिवार एक ही गांव के, यानी कि जितने भी परिवार हैं वो एक गांव के हैं। उनके चित्र के साथ उनके रोजगार भी दिखाए गए हैं। जैसे कि माया और उसकी बहन मछली बेचती है। नीचे दी गई तालिका में उनके एक दिन की कमाई का हिसाब है, यानी कि वो कितना कमाते हैं एक दिन में। क्या तुम हिसाब लगाकर बता सकते हो कि उन्होंने एक दिन में कुल कितने रुपए कमाए? तो यहाँ पर एक दिन में उन्होंने क्या किया है, झींगे जो है उनके जो प्राइस है वो कितने हैं, दो सौ अठहत्तर रुपये के दो सौ पचास ग्राम है और एक दिन में उन्होंने बेचे हैं कितने, दो किलोग्राम। तो इसके लिए क्या करेंगे, दो सौ अठहत्तर को आप आठ से गुणा करेंगे तो आठ से गुणा करने पर कितना आएगा, दो हज़ार दो सौ चौबीस रुपये, यानी कि उन्होंने एक दिन में झींगे बेचे हैं दो हज़ार दो सौ चौबीस रुपये के। नेक्स्ट क्या है, टूना मछली। तो टूना मछली का प्राइस क्या है, छः सौ सात रुपये की पाँच सौ ग्राम। उन्होंने कितनी बेची है एक दिन में, डेढ़ किलो, यानी कि एक किलो पाँच सौ ग्राम। तो उन्होंने कितनी कमाई की है, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, छः सौ सात को तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो, तो तीन से मल्टीप्लाई करने पर कितना आएगा, एक हज़ार आठ सौ इक्कीस। तो उन्होंने एक हज़ार आठ सौ इक्कीस रुपये की टूना मछली बेची है। नेक्स्ट है सिल्वर पॉम्फ्रेट। तो सिल्वर पॉम्फ्रेट जो है उसके प्राइस कितने हैं, पाँच सौ चौरानवे की पाँच सौ ग्राम है और उन्होंने बेची है पूरे दिन में ढाई किलो, यानी कि दो किलो पाँच सौ ग्राम। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, पाँच सौ चौरानवे को पाँच से गुणा कर देंगे। तो पाँच से गुणा करने पर कितना आया, दो हज़ार नौ सौ सत्तर। तो उन्होंने सिल्वर पॉम्फ्रेट बेची है पाँच, तो उन्होंने सिल्वर पॉम्फ्रेट बेचे हैं दो हज़ार नौ सौ सत्तर के। नेक्स्ट है रोहू मछली, जिसके प्राइस कितने हैं, एक सौ पचास रुपये की है ढाई सौ ग्राम। उन्होंने बेची है चार किलो पाँच सौ ग्राम। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, एक सौ पचास को अट्ठारह से गुणा कर देंगे तो आंसर कितना आया, दो हज़ार सात सौ, यानी कि उन्होंने दो हज़ार सात सौ रुपये की रोहू मछली बेची है। अब उन्होंने टोटल जो है कितनी कमाई की, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, दो हज़ार दो सौ चौबीस, एक हज़ार आठ सौ इक्कीस, दो हज़ार नौ सौ सत्तर और दो हज़ार सात सौ, इन सभी को प्लस कर देंगे। तो प्लस करने पर कितना आया, सोलह हज़ार नौ सौ पंद्रह, यानी कि उन्होंने एक दिन में जो है कमाई की है सोलह हज़ार नौ सौ पंद्रह रुपये की। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अरविंद का परिवार फूलों की सुंदर माला बनाता है। आज अरविंद अपने बड़े भाई और भतीजी के साथ पास के बाजार से फूल खरीदने गया है। अरविंद को अच्छे और ताजे फूल पहचानने के लिए नेत्रों की जरूरत नहीं, वो तो नाक से फूलों की सुगंध सूंघकर ही ताजे फूलों को छांट सकता है। क्या आप भी सूंघकर बता सकते हैं कि फूल ताजे हैं या बासी? तो बिल्कुल हाँ, मैं भी सूंघकर फूल ताजे हैं या बासी बता सकती हूँ। आज उनके पास फूल खरीदने के लिए आठ सौ रुपये हैं। नीचे दी गई तालिका में फूलों के दाम दिए हुए हैं। तो यहाँ पर फूलों का नाम है चमेली। चमेली के फूल एक पाव हैं पचास रुपए के। गेंदे के फूल हैं आधा किलो तीस रुपए के। गुलाब के फूल हैं एक पाव पचहत्तर रुपए के और मोगरा के फूल हैं एक किलोग्राम बानवे रुपए के। आर्किड के फूल हैं एक सौ बीस रुपए के दो फूल।
अब जो है आप कोई दो तरीके बताइए जिससे आठ सौ रुपये में सभी फूलों की अलग अलग मात्रा खरीदी जा सके। क्या तुम्हारे दोस्त ने भी अपने आठ सौ रुपये ऐसे ही खर्च किए? तो यहाँ पर आपको दो तरीके बताने हैं। चमेली के फूल का प्राइस क्या है? 250 ग्राम पचास रुपये के। 500 ग्राम है गेंदा के फूल तीस रुपये के। 250 ग्राम गुलाब के फूल हैं पिछहत्तर के। मोगरा के हैं एक हज़ार ग्राम बानवे रुपये के। और आर्किड के दो फूल हैं एक सौ बीस रुपये के। तो आपको जो है कोई दो क्या लिखने हैं, तरीके लिखने हैं। तो यहाँ पर जो है आप दो तरीके से लिखेंगे, जैसे कि 750 ग्राम चमेली के फूल एक सौ पचास रुपये के लिए, 500 ग्राम फूल गेंदे के तीस रुपये के लिए, 500 ग्राम गुलाब के फूल एक सौ पचास रुपये के, मोगरा के ढाई किलो यानी कि दो किलो पाँच सौ ग्राम फूल दो सौ तीस रुपये के और चार फूल आर्किड के दो सौ चालीस रुपये के। तो कितने के फूल हो गए ये? आठ सौ रुपये के, यानी कि आठ सौ रुपये के एक तरीके से इस तरीके से हम अलग अलग मात्राओं में आठ सौ रुपये के फूल ले सकते हैं। अब दूसरे तरीके से हम कैसे ले सकते हैं, जैसे कि सात सौ पचास ग्राम चमेली के फूल एक सौ पचास रुपये के, एक किलो पाँच सौ ग्राम गेंदे के फूल नब्बे रुपये के, पाँच सौ ग्राम गुलाब के फूल एक सौ पचास रुपये के, दो किलो पाँच सौ ग्राम मोगरा के फूल दो सौ तीस रुपये के और तीन फूल आर्किड के एक सौ अस्सी रुपये के। तो प्लस कर लेंगे, कितने हो गए? आठ सौ रुपये हो गए। यानी कि अब ये भी मात्रा जो है अलग है और आठ सौ रुपये के सारे प्रकार के फूल हैं। तो आप भी इसी तरीके से दो तरीके यहाँ पर लिखेंगे जिससे आठ सौ रुपये में सभी फूल अलग अलग मात्रा में खरीदे जा सकें। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, समा और उसका परिवार प्याज की खेती करते हैं। उन्होंने अपनी फसलों को मंडी में बेचने के लिए बोरों में भरना शुरू कर दिया है। अगर एक किलोग्राम में लगभग पंद्रह प्याज आती हैं तो पैंतीस किलोग्राम में ऐसी कितनी प्याज आएंगी? यानी कि एक किलोग्राम में पंद्रह प्याज आएंगी। बतानी क्या है हमें, तो पैंतीस किलोग्राम में कितनी प्याज होंगी। तो इसके लिए क्या करेंगे, पंद्रह से पैंतीस में गुणा कर देंगे। तो कितना आंसर आया, पाँच सौ पच्चीस। इट मीन्स पैंतीस किलोग्राम में पाँच सौ पच्चीस प्याज आएंगी। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। हरिशरण के पास गाय थी और वह गाय का दूध बेचकर अपनी जीविका चलाता था, यानी कि अपना जो खर्चा था वो गाय का दूध बेचकर चलाता था। हरिशरण की एक महीने की कमाई के ऊपर एक प्रश्न बनाइए, यानी कि आपको यहाँ पर प्रश्न बनाना है उसकी कमाई के ऊपर। उसने कुल बेचे हुए दूध से कितने रुपए कमाए होंगे, यानी कि इस तरीके से, जैसे कि उदाहरण दिया गया आपकी सहायता के लिए, तो आप इस तरीके से क्वेश्चन बनाएंगे। तो जैसे कि हम क्वेश्चन बना सकते हैं कि हरिशरण की गाय एक दिन में दस किलोग्राम दूध देती है, जिसे बेचने पर उसे छः सौ रुपये एक दिन के मिलते हैं। तो आपको पता करना है कि हरिशरण की एक महीने की कमाई कितनी है। तो आप इस तरीके से क्वेश्चन बना सकते हैं। तो क्वेश्चन का आंसर भी आप इसी तरीके से निकाल सकते हैं। छः सौ रुपये वह एक दिन में कमाता है और एक महीने में कितने दिन होते हैं? तीस दिन होते हैं। तो क्या करेंगे आप? छः सौ को तीस से गुणा कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। और इस तरीके से हरिशरण की एक महीने की कितनी कमाई होगी आप ये आसानी से बता पाएंगे। तो आप इस तरीके से क्वेश्चन बना सकते हैं। अब हम देखेंगे question number twelve. Jagriti found angles in her name. Jagriti जो नेम है, जागृति ने अपने नाम में बहुत सारे एंगल देखे, यानी कि उसके नाम में बहुत सारे एंगल मिले उसे। Look how she did it. अब आपको देखना है कि उसने यह कैसे फाइंड आउट किए। तो यहाँ पर पहला क्या है, यह है एक्यूट एंगल, 90 डिग्री से कम का है, it means less than right angle. और 90 डिग्री का कौन सा होता है? राइट एंगल। और ये कौन सा है? ये है ऑब्ट्यूज एंगल, यानी कि 90 डिग्री से ज़्यादा का। तो यहाँ पर नाम है जागृति, तो जे में कौन सा एंगल है? यहाँ पर है राइट एंगल। यहाँ पर ए में जो है ये कौन सा एंगल है? ये है एक्यूट एंगल और नीचे की तरफ है ऑब्ट्यूज एंगल। यहाँ पर जी में कौन सा एंगल है? जी में है राइट एंगल। ऐसे ही आर में यहाँ पर, यहाँ तक कौन सा एंगल है? यहाँ पर राइट एंगल है। और ये कौन सा है? ये है ऑब्ट्यूज एंगल। यहाँ पर है आई, तो आई में कौन कौन से एंगल है? तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि लेस देन 90 डिग्री कौन सा होगा? Acute angle, 90 degree right angle, and more than 90 degree कौन सा एंगल होगा? ऑब्ट्यूज एंगल। तो अब यहाँ पर आपको क्या करना है, draw your name in the space below, mark the angles in your name. आपको यहाँ पर अपना नाम लिखना है, उसमें आपको एंगल्स मार्क करने हैं और बताने हैं कि उसमें कौन से कितने एंगल हैं। तो जैसे कि यहाँ पर नाम है अनु, ए एन यू, तो इसमें कौन कौन से एंगल हैं? यहाँ पर ये है एक्यूट एंगल, ये है ऑब्ट्यूज एंगल ए में, यहाँ पर भी एक्यूट एंगल है और यहाँ पर है राइट एंगल। तो यहाँ पर आपको संख्या बतानी है कि यहाँ पर राइट एंगल कितने हैं, तो राइट एंगल कितने हैं इसमें टू यहाँ पर। उसके बाद है ऑब्ट्यूज एंगल कितने हैं, तो ऑब्ट्यूज एंगल इसमें टू है, यहाँ पर देख सकते हैं। और एक्यूट एंगल कितने हैं, थ्री यहाँ पर है, यानी कि 90 डिग्री से कम के कौन से होते हैं, एक्यूट। तो यहाँ पर कितने हैं, फाइव, तो यहाँ पर लिखेंगे फाइव। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपको आपकी ये वर्कशीट कैसे कंप्लीट करनी है और ये जो एंगल्स हैं ये भी आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो अब आप इन्हें अच्छी सी हैंड राइटिंग में कंप्लीट करेंगे और अपने टीचर से चेक कराएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वर्कशीट के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.